सभी भक्तों को नमस्कार हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है भक्तों चलिए जानते हैं क्या होगा आपका देनिक राशिफल मेश राशिफल आज आपके पास प्रचुर उर्जा होगी लेकिन काम का बोज आपकी खीज की वजह बन सकता है अपने निवेश और भविश्य की योजनाओं को गुप रखें दिन के दूसरे हिस्से में आप आराम करना और अपने परिवार के साथ समय बिताना पसंद करेंगे शाम को प्रिय के साथ रोमांटिक मुलाकात और साथ में कहीं लजीज खाना खाने के लिहास से बढ़िया दिन है आईटी से जुड़े लोगों को अपना जोहर दिखाने का मौका मिल सकता है आपको काम्याबी पाने के लिए केवल काम पर एकागर होकर जीतोर मिहंट करने की जरूरत है जीवन की पेची दिगियों को समझने के लिए आज घर के किसी वरिष्ट शक्स के साथ आप वक्त गुजार सकते हैं आपको खुश करने के लिए आपका जीवन साथी काफी कोशिशे कर सकता है। उपाय आर्थिक स्थिती को बहतर करने के लिए अस्पताल आदी में रोगी व्यक्तियों की मदद करें। व्यक्तित्व आज इतर की तरह महकेगा और सब को आकरशित करेगा। पर्यक्षेत्र में दिल लगाने से बचे नहीं तो आपकी बदनामी हो सकती है। जदी आप किसी से जुरना भी चाहते हैं तो ओफिस से दूरी बना कर ही उनसे बात करें। खीजों और लोगों को टेजी से परखने की क्षमता आपको दूसरों से आगे बनाए रखेगी। आपका जीवन साथी रोजाना की जुरूरतों को पूरा करने से अपने हाथ पीछे खीच सकता है। जिसके चलते आपका मन उदास होने की संभावना है। उपाय ज्यानी, विद्वान और न्यायकरता लोगों का सम्मान करने से आर्थिक स्थिती अच्छी होगी। मिथुन राशिफल अपनी शारिरिक चुस्ति फूर्ती को बनाये रखने के लिए आप आज का दिन खेलने में व्यतीत कर सकते हैं। अतिरिक्ट धन को रियल एस्टेट में निवेश किया जा सकता है। बच्चे उम्मीदों पर खरे न उतर कर आपको निराश कर सकते हैं। सपनों को साकार करने के लिए उन्हें प्रोचसाहन देने की जरूरत है। आपकी प्रेन कहानी आज एक नया मोड ले सकती है। आपका साथी आज आपसे शादी को लेकर बात कर सकता है। ऐसे में कोई भी फैसला देने से पहले आपको विचार अवश्य करना चाहिए, भले ही छोटी मोटी बाधाओं का सामना करना पड़े, लेकिन कुल मिलाकर यह दिन कई उपलब्धिया दे सकता है, उन सहकर्मियों का कास ध्यान रखें, जो उम्मीद के मताबिक चीज न मिलने पर जल्दी ही बुरा मान जाते हैं, आज आप नए विचारों से परिपून रहेंगे, और आप जिन कामों को करने के लिए चुनेंगे, वे आपको उम्मीद से ज्यादा फायदा देंगे, जीवन साथी से अच्छी बातचीत हो सकती है, आप महसूस करेंगे कि आप दोनों म कितना प्यार है। अगर आपको लगता है कि आप दूसरों की मदद के बिना महत्वपूर्ण कामों को कर सकते हैं, तो आपकी सोच काफी गलत है, सफर के लिए दिन ज्यादा अच्छा नहीं है, अगर आप अपने जीवन साथी की छोटी-छोटी बातों को नजर अन्दास करेंगे, तो उन्हे बुरा लग सकता है। आप देना आपके लिए समस्या खड़ी कर सकता है, आज आपकी मुस्कान बेमानी है, हसी में वो खनक नहीं है, दिल धड़कने में आनाकानी कर रहा है, क्योंकि आप किसी कास के साथ की कमी महसूस कर रहे हैं, काम में मन लगाएं और जज़बाती बातों से बचें, मुम्कि तयार होने में परिशानी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन जीवन साथी की ओर से इससे निवटने में काफी मदद मिलेगी। उपाय, पीपल के व्रिक्ष की छाया में खड़े होकर, लोहे के बरतन में जल, चीनी, घी तथा दूध मिलाकर पीपल की जड़ में चड़ाने से आर्थिक समरिध्धी आएगी। कन्या राशिफल आज के मनोरंजन में बाहर की गतिविधियों और खेल कूट को शामिल किया जाना चाहिए। आज का दिन ऐसी चीजों को खरीबने के लिए बढ़िया है, जिनकी कीमत आगे चल कर बढ़ सकती है। आपका मजाकिया स्वभा आपके चारों और के वातावर्ण को कुशनुमा बना देगा। लवमेट आज आज आपसे किसी चीज की डिमांड कर सकता है, लेकिन आप उसे पूरा नहीं कर पाएंगे जिसकी वजह से आपका लवमेट आपसे नाराज हो सकता है। कार्यक्षेत्र में आपके सामने नई चुनौतिया आएंगी, कास तोर पर अगर आप उपनीतिक तरीके से चीजों को नहीं इस्तिमाल करेंगे तो कोई आध्यात्मिक गुरू या बड़ा आपकी सहायता कर सकता है, आपको खुशी से भरी शादी शुदा जिन्दगी की एहमियत का एहसास होगा। उपायत नौकरी व बिजनेस में तरक्की के लिए अपने घर के प्रवेश द्वार से साफ हवा आने का प्रबंध करें। तुला राशिफल अपने दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश करें और वे काम करें जिन्हें आप वाकई पसंद करते हैं। आपके मन में जल्दी पैसे कमाने की तीवर इच्छा पैसा होगी, घर में मरम्मत का काम या सामाजिक मिलमिलाप आपको व्यस्त रखेगा। आज आप इश्क की चाशनी जिन्दगी में घुलती हुई महसूस करेंगे, यह उन कुछ दिनों में से एक है, जब आपकी रचनात मक्ता अपने चरम पर होगी। समय का अच्छा इस्तिमाल करने के लिए आज आप पार्क में घूमने का प्लान बना सकते हैं, लेकिन वहां किसी अंजान शक्स से आपकी बहस होने की अशंका है, जिससे आपका मूर खराब हो जाएगा, यू तो। जीवन हमेशा कुछ नया और चौकाने वाली चीज आपके सामने लाता है, लेकिन आज आप अपने जीवन साथी का एक अनोखा पहलू देखकर खुशी से चौक जाएंगे। उपायक गंगाजल को लगातार 108 दिन घर में छिड़कने से पारिवारिक जीवन की बाधाएं दूर रहेंगी। अगर आपकी योजना बाहर घूमने फिरने की है, तो आपका वक्त हंसी कुशी और सुकून भरा रहेगा। आज आपकी कोई चल संपत्ती चोरी हो सकती है, इसलिए जितना हो सके इनका ध्यान रखें। घर में और आसपास छोटे मोटे बदलाव घर की सजावट में चार चांद लगा देंगे, आपका प्रिये को आपसे भरोसे और वादे की जरूरत है। सन्यम और साहस का दामन थामे रखें। कास तोर पर तब जब दूसरे आपका विरोध करें, जिसकी कामकाज के दौरान संभावना है। घर में पड़ी कोई पुरानी वस्तु आज आपको मिल सकती है, जिससे आपको अपने बचपन के दिनों की याद सता सकती है। और आप उदासी के साथ अपने दिन का काफी समय अकेले बिता सकते हैं, जीवन साथी से आपको अपने दिल की सारी बातें करने का भरपूर समय मिलेगा। उपाय सुभा उठते साथी ही हां हनुमते नमह का ग्यारा बार उच्चारन करने से आर्थिक स्थिती अच्छी होगी। धनु राशिफल दूसरों के साथ कुशी बांटने से सेहत और खिलेगी। आर्थिक तौर पर बहतरी के चलते आपके लिए जरूरी चीजें करीदना आसान होगा। लोगों और उनके इरादों के बारे में जल्दबाजी में फैसला न लें। हो सकता है कि वे दबाव में हो और उन्हें आपकी सहानु भूती वविश्वास की जरूरत हो। आज आपको निराशा हाथ लग सकती है क्योंकि मुम्किन है कि आप अपने प्रिये के साथ सैरसपाटे पर न जा पाए। कुद को अभिव्यक्त करने के लिए अच्छा समय है और ऐसे प्रोजेक्ट पर काम कीजिए जो रचनात्मक हों अपने काम से आराम लेकर आज आप कुछ समय अपने जीवन साथी के साथ बिता सकते हैं। आपका जीवन साथी आपकी जरूरतों को अंदेखा कर सकता है जिसके चलते आप चिड़-चिड़े हो सकते हैं। उपायत लाल गाय या लाल कुट्टे को भोजन कराना पारिवारिक जीवन की खुशियों को बढ़ाएगा। मकर राशिफल आज के दिन आपके चहरे पर मुस्कान बिखरी रहेगी और अजन्बी भी जाने भचाने से महसूस होंगे। आर्थिक समस्याओं ने रचनात्मक सोचने की आपकी क्षमता को बेकार कर दिया है। आपके बच्चे के पुरुसकार वितर्ण समारोह का बुलावा आपके लिए कुशनुमा एहसास रहेगा। वह आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेगा और आप उसके जरिये अपने सपने साकार होते हुए देखेंगे। प्रेम के नजरिये से आज का दिन आपके लिए खुशियों से भरा रहेगा। आज आपकी कलात्मक और रचनात्मक शमता को काफी सराहना मिलेगी और इसके चलते अचानक लाभ मिलने की संभावना भी है। आज के दिन अपने लिए समय निकालें और अपनी कमियों और खुबियों पर गौर फरमाएं। इससे आपके व्यक्तित्व में सकारात्मक परिवर्तन आएंगे आपका अपने जीवन साथी के साथ तनावपूर। संबंध रह सकता है। जहां तक संभव हो बात को बढ़ने न दें। उपाए आर्थिक स्थिती को अच्छा रखने के लिए कांसे का दान करें। इससे बुध प्रसंद रहता है। कुम्भरा शिफल अपने वजन पर नजर रखें और जरूरत से ज्यादा खाने से बचें। आज आप अपने घर के वरिष्ट जनों से पैसे की बचत करने को लेकर कोई सलाह ले सकते हैं। और उस सलाह को जिंदगी में जगह भी दे सकते हैं। मुश्किल दौर में आपकी जिन रिष्टेदारों ने मदद की है। उनके लिए अपनी कृतग्यता को व्यक्त करें। आपका यह छोटा सा काम उनके उच्साह को बढ़ाएगा। कृतग्यता जीवन की सुगंध को फैलाती है। और एहसान फ्रामोशी इसे तार-तार कर देती है। प्रेम का आहलाद महसूस करने के लिए आप किसी नए व्यक्ती से मिल सकते हैं। आप किसी बड़े व्यावसायक लेंदेन को अंजाम दे सकते हैं। और मनोरंजन से जुड़ी किसी परियोजना में कई लोगों का सन्योजन कर सकते हैं। रात के समय आज आप घर के लोगों से दूर होकर अपने घर की छट या किसी पार्क में तहलना पसंद करेंगे। रोमानी नजरिये से वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा दिन है। उपायक मास्क मदिरा का त्याग करने से हेल्थ अच्छी रहेगी। मीन राशिफल असुरक्षा दुविधा के चलते आप असमंजस में फंस सकते हैं। अपने अतिरिक्ट धन को सुरक्षित जगह पर रखिए जो आने वाले वक्त में आप फिर पा सकें। जिन्हें भावनात्मक संबल की जरूरत है। वे पाएंगे की बड़े मदद के लिए आगे आ रहे हैं। अपने प्रिये को आज निराश न करें। क्योंकि ऐसा करने की वजह से बात में आपको पच्चताना पड़ सकता है। आप काम्याबी जरूर हासिल करेंगे। बस एक एक करके महत्वपूर्ण कदम उठाने की जरूरत है। आज आपके करीबी लोग आपके करीब आने की कोशिश करेंगे। लेकिन अपने मन को शांत बनाए रखने के लिए आप एकांत में समय बिताना पसंद करेंगे। गलत्फमी के लंबे दौर के बाद इस शाम आपको जीवन साथी के प्यार का तोफा नसीग होगा। उपाए अच्छी सेहत के लिए पूर्व की और मुख करके भोजन करें। दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।